दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो हमेशा यूट्यूब और गूगल पे सर्च करते रहते हैं कि ऑनलाइन से पैसे कैसे कमाते हैं। आप में अगर कोई भी स्किल नहीं है, ना आपको वीडियो एडिटिंग आती है, ना आपको ब्लॉगिंग आती है, ना आपको कंटेंट राइटिंग आती है, ना आपको इंग्लिश आती है, फिर भी आप ऑनलाइन से पैसे कमा सकते हो with the help of ChatGPT। दोस्तों, आज का ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए होने वाला है जिनको मैंने सिखाया था कि आप वेबसाइट कैसे बना सकते हो, आप ब्लॉगिंग कैसे कर सकते हो, आप ब्लॉगिंग का SEO कैसे कर सकते हो। फिर भी उन लोगों को ब्लॉगिंग या फिर वेबसाइट बनाने में तकलीफ आ गई है, तो उन लोगों के लिए मैं आज ऐसा वीडियो बनाने वाला हूँ जिससे आपको बस आपके क्लाइंट के पास में पहुंचना है, उनको आपको कंटेंट राइटिंग और ब्लॉगिंग की सर्विस प्रोवाइड करनी है और आप उनसे चार्ज करोगे $10 $15 प्रति घंटा। अगर आपको पता है आज इंडियन रुपीस में $1 की कीमत अराउंड 80 रुपीस है, यानी आप घंटे का 800 रुपया चार्ज ले सकते हो। यानी अगर आप सिर्फ 5 घंटा भी दिन में काम करते हो तो आप 4000 रुपीस दिन में कमा सकते हो। तो आपको ये पैसा कमाने के लिए थोड़ा सा दिमाग लगाना है और आपको पैसा कमाना है। तो जल्दी से मैं आपको बता देता हूं कि ChatGPT से आप कैसे महीने के 40,000 50,000 स्टार्टिंग में कमा सकते हो। इसके लिए बस थोड़ी सी टेक्निक है जो आपको यूज करनी है और दूसरी चीज आपको ये करनी है कि आपको ये वीडियो एंड तक देखना है, वो भी बिना स्किप किए हुए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर देना। अगर आप चाहते हो कि आपको ऐसे ही धमाकेदार वीडियो मैं आपको देता रहूं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आपको सबसे पहले गूगल पे जाके upwork.com search करना है। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि Upwork exactly है क्या। Upwork एक ऐसा मार्केट प्लेस है जहां पे बहुत सारे बिजनेस कंपनीज अपनी प्रोफाइल क्रिएट करके फ्रीलांसर्स ढूंढते हैं उनकी सर्विसेज को प्रोवाइड करने के लिए। जैसे कि बहुत सारी कंपनीज में graphic designer, website development, marketing या फिर ब्लॉगर, कंटेंट राइटर, ऐसे सर्विसेज की ज़रूरत होती है। तो ये कंपनीज क्या करती है, ये कंपनीज अपनी प्रोफाइल बनाती है Upwork पे, और Upwork पे आपके और मेरे जैसे जो फ्रीलांसर्स होते हैं वो भी अपनी प्रोफाइल्स बनाते हैं। यहाँ पे जो कंपनीज होती है वो यहाँ पे दो टाइप से पैसा पे करती है आपको। एक होती है आपको घंटे के हिसाब से, यानी आवर्स के हिसाब से। Upwork is basically एक मार्केट प्लेस है जहाँ पे बिजनेस कंपनीज एंड फ्रीलांसर्स दोनों एक दूसरे के साथ में कनेक्ट होती है। तो चलो दोस्तों, जल्दी से देखते हैं कि आपको Upwork के ऊपर आपका रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको जाना है upwork.com पे। जैसे आप करते हो तो यहाँ पे आपको करना है साइन अप।
तो साइन अप पे यहाँ पे दो ऑप्शंस आ रहे हैं। एक आ रहा है कि I am client hiring for a project, I am a freelancer looking for a work. तो जैसे कि हम लोग यहाँ पे हमारा जो भी सर्विस है वो यहाँ पे देने के लिए आया है। सो सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करना है, I am a freelancer looking for a work, apply as a freelancer. तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे कि आपको एक तो गूगल या फिर एप्पल से आपको लॉगिन करना है, या फिर आप मैनुअली भी यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। यहाँ पे मेरा ऑलरेडी गूगल का अकाउंट है, मैं सिंपली यहाँ पे कंटिन्यू विद गूगल करता हूँ। अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि sign up to find work you love. तो यहाँ पे जो कंट्री है वो मुझे एज अ इंडिया सेलेक्ट करनी है, बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे इंडिया आया है। उसके बाद में आपको ये जो टर्म्स एंड कंडीशंस है उसके ऊपर क्लिक करके आपको क्रिएट my account करना है। सो जैसे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे लिख के आया है कि congratulation your account has been created. तो यहाँ पे अभी कुछ प्रॉपरली हमें और कुछ डिटेल्स डालनी है जिससे जो कंपनीज हैं उनको पता चलेगा कि एग्जैक्टली हम लोग किस टाइप का जो सर्विसेज है वो प्रोवाइड करता है। Ready for your next big opportunity. So तो यहाँ पे करना है गेट स्टार्टेड। सो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं जो हमें प्रॉपरली उनके आंसर्स देना है। तो यहाँ पे have you freelance before, तो यहाँ पे बोलना है कि I am a brand new to this. यहाँ पे करना है next. What's your biggest goal for freelancing. तो यहाँ पे जैसे देख पा रहे हो कि चार ऑप्शंस है। तो बेसिकली हमें यहाँ पे पैसे कमाना है, तो सबसे पहला ऑप्शन आपको यहाँ पे चूज करना है, क्लिक नेक्स्ट। यहाँ पे बाद में क्वेश्चन पूछा जा रहा है how would you like to work, I'd like to find opportunities myself या I'd like to package my work for a client to buy. तो यहाँ पे I'd like to find opportunities myself, तो हम लोग खुद यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज फाइंड करेंगे। यहाँ पे करना है next, create a profile. Question यहाँ पे पूछा जा रहा है how would you like to tell us about yourself. तो यहाँ पे तीन ऑप्शंस है। एक तो आप आपकी लिंक्डइन प्रोफाइल आप कनेक्ट कर सकते हो, आप आपका रिज्यूम कनेक्ट कर सकते हो, या फिर आप मैनुअली डिटेल्स यहाँ पे ऐड कर सकते हो। मैं तो बोलूँगा आप मैनुअली डिटेल्स ऐड कीजिए। Now add title to tell the world what you do. तो यहाँ पे हमें ये बताना कि एग्जैक्टली हम लोग क्या काम करते हैं। तो मैं यहाँ पे बताऊँगा कंटेंट राइटर, ब्लॉगर। नेक्स्ट। तो आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि if you have relevant work experience add it here. So basically आपको यहाँ पे क्या करना है, आपका जो भी वर्क एक्सपीरियंस है वो ऐड करना है। अगर आप आपका एक्सपीरियंस यहाँ पे ऐड करते हो तो इससे बेनिफिट आपको ये होगा कि जो भी क्लाइंट आपके हैं उनका आपके ऊपर का जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो बढ़ जाएगा और आपको प्रोजेक्ट मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पे आप एक्सपीरियंस ऐड कीजिए। यहाँ पे टाइटल लिखिए कंटेंट राइटर, जो कंपनीज के लिए मैंने सपोज काम किया है XYZ, कोई भी कंपनीज आप यहाँ पे लिख सकते हो। यहाँ पे मैं सपोज लिख रहा हूँ माइक्रोसॉफ्ट, जिसके लिए मैंने काम किया था। आपका जो लोकेशन है that is a Mumbai.
So I am currently working this role. Start date जो है वो आप यहाँ पे जनवरी लिखिए, ईयर आप लिखिए 2024, जनवरी 2024। यहाँ पे आप 23 कर देना, एक साल का एक्सपीरियंस दिखेगा। तो अभी आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डालना है। तो अगर आपको इंग्लिश नहीं आती तो कोई इशू नहीं है, आपको जाना है सिंपल ChatGPT पे, यहाँ आपको लिखना है chat.openai.com और आपको एंटर करना है। या फिर आप सिंपली गूगल से भी सर्च कर सकते हो। गूगल पे जाना है, आपको बस ChatGPT search करना है। जैसे आप ChatGPT search करते हो जो सबसे पहले लिंक है वहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही पहले लिंक पे क्लिक करते हो आप ये चैट बॉक्स में आ जाओगे। अभी यहाँ पे आपको ChatGPT को ये बताना है कि I am creating profile for Upwork, please write a description for my work experience in Microsoft as a content writer. बस जैसे ही आप ये कमांड देते हो आप देख पा रहे हो कि ChatGPT completely एक डिस्क्रिप्शन आपके लिए राइट कर रहा है। आपको बस ये डिस्क्रिप्शन कॉपी करना है, कॉपी, और यहाँ पे आपको बस करना है पेस्ट। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो 1000 कैरेक्टर्स है उससे ज़्यादा ये डिस्क्रिप्शन नहीं लेगा। तो ChatGPT को जाके आपको बताना है कि please write description under 1000 characters, simple. तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ChatGPT ने फिर से आपके लिए डिस्क्रिप्शन बनाया। यहाँ पे बस आपको करना है कॉपी पेस्ट सेव, सिंपल। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि आपको आपके एजुकेशन के बारे में पूछा जा रहा है कि आपने एग्जैक्टली एजुकेशन कहाँ से किया है, तो एजुकेशन की डिटेल्स आपको यहाँ पे पूछी जा रही है। तो यस, यहाँ पे मैं डाल दूंगा NMIMS degree MBA। यहाँ पे भी अगर आप चाहते हो तो ChatGPT की हेल्प लिख सकते हो, बट अभी मैं यहाँ पे सिंपली बता दूंगा कि save, click add language. So यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि भले ही आपको इंग्लिश आ रहा है नहीं आ रहा है, यहाँ पे आपको इंग्लिश का ऑप्शन सिलेक्ट करना ही है। तो यहाँ पे आप सिलेक्ट करोगे इंग्लिश। जो एफिशिएंसी है वो मैं बेसिक है, कन्वर्सेशनल है, फ्लुएंट है, नेटिव है। यहाँ पे आप बोल सकते हो कि जो भी क्लाइंट है जो इंग्लिश में आपके साथ बात करेगा उसके साथ में आप एटलीस्ट कन्वर्सेशन कर सकते हो, तो यहाँ पे आप कन्वर्सेशनल डाल सकते हो। Next, add your skill.
अभी यहाँ पे पूछा जा रहा है कि what work are you here to do. तो अभी हम लोग को हमारी जो स्किल्स है वो यहाँ पे ऐड करनी है। तो जैसे कि आप डालोगे कि blog commenting, blog development, blog content, content writing, blog writing. इसके अलावा अगर आपको और कुछ आता है तो वो आप डाल दीजिए यहाँ पे। जैसे आप ब्लॉगिंग डाल रहे हो तो यहाँ पे गूगल ब्लॉगर, जैसे कि गूगल ब्लॉगर भी आया है। और ब्लॉग के रिलेटेड आपको और क्या आता है वो आप यहाँ पे सारी चीज़ें डाल दिए, जैसे कि पर्सनल ब्लॉग, ठीक है, content, AI content writing, yes perfect. तो जितने भी यहाँ पे आप मैक्सिमम 15 स्किल्स आपकी ऐड कर सकते हो वो आप यहाँ पे ऐड कर देना। Click next, write an overview. तो जैसे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे आपको फिर से पूछा जा रहा है कि now write a bio to tell the world about yourself. तो जैसे कि आप देख रहे हो राइट हैंड साइड में कि जो भी आपका प्रोफाइल होगा उसके नीचे आपके बारे में कंप्लीट नॉलेज होगा कि आप एग्जैक्टली क्या काम करते हो, आपकी एक्सपर्टीज़ क्या है। इसके लिए फिर से हम लोग जो हेल्प लेंगे वो है ChatGPT की। यहाँ पे हम लोग ChatGPT को बता देंगे I am a content writer, I am creating profile on Upwork, please write a bio for me along with the good outlines. Outline का मतलब ये होता है कि जो भी स्क्रिप्ट आपको ChatGPT लिख के देगा वो एक पैराग्राफ के हिसाब से आपको प्रॉपरली प्रोवाइड करेगा। और यहाँ पे आपको एंटर करना है। जैसे ही आप एंटर करते हो तो आप देख पा रहे हो कि ऑटोमेटिकली यहाँ पे बायो ChatGPT ने लिखना शुरू कर दिया है। ये देखिए क्लोजिंग स्टेटमेंट। तो आपकी जो भी स्किल्स है वो भी यहाँ पे ऐड आई है। तो यहाँ पे फिर से अगर आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो स्किल्स है वो ज़्यादा शोकेस नहीं की है ChatGPT ने। अभी हम लोग ChatGPT को बोलेंगे please add more skills in bio so that client will confidently reach to me. तो जैसे आप देख पा रहे हो कि ChatGPT फिर से आपके लिए अभी यहाँ पे जो बायो है वो क्रिएट कर रहा है। देखो स्किल्स जो है वो जो बस दो ऐड की थी वो उसने ऐड कर दी, अचीवमेंट भी आपकी ऐड कर दी, कोलैबोरेशन कम्युनिकेशन भी ऐड किया, आपकी यूएसबी भी बता दी, सारी चीज़ें वो समरीज में भी आप बता दिए। तो इसको आपको क्या करना है, बस यहाँ पे जाइए, कॉपी, यहाँ पे जाके आपको करना है पेस्ट। जैसे ही आप पेस्ट करते हो ये देखिए आपकी डिटेल्स आ गई। Next choose your category. तो यहाँ पे आपको जैसे देख पा रहे हो कि what are the main services you offer, तो हम लोग कंटेंट राइटिंग एंड ब्लॉगिंग की सर्विसेज यहाँ पे प्रोवाइड करने वाले हैं। Next set your rate. तो अभी आपको यहाँ पे डिसाइड करना है कि आप कौन से बेसिस पे चार्जेस लोगे। तो यहाँ पे आपको आवरली रेट भी होगी, यहाँ पे सर्विस फी भी होगी and you will get. So basically यहाँ पे स्टार्टिंग में आप आपका जो सर्विस है, because आप नए हो Upwork में, राइट, तो आपको आपके जो चार्जेस है वो थोड़े से कम रखने हैं एज़ कम्पेयर टू आपके जो कॉम्पिटिटर। कम यानी आपको यहाँ पे आप अराउंड $8 रख सकते हो। तो जैसे आप देख पाओगे कि जो सर्विस फी Upwork लेगा $0.80 और आप हमें मिलेगा $7.20। तो यानी आप अगर मार्केट में आज $1 की प्राइस अगर आप देखोगे $1 इन रुपीस, तो 83.19 रुपीज़ का $1 का प्राइस है। इसका मतलब ये है, अगर मैं यहाँ पे कैलकुलेट करूँ, आपको मिलने वाला है 7.2 इंटू 83, यानी आपको 597 रुपीज़ मिलेंगे यहाँ पे एक आवर के। तो यानी अगर आप 5 घंटा काम करते हो तो इसको अगर मैं फिर से अगर मल्टीप्लाई बाय 5 कर दूँ तो देखिए आप अराउंड 3000 रुपये आप कमा सकते हो यहाँ पे। तो इमेजिन कीजिए आपको कितना पैसा यहाँ पे मिलेगा। बस आपको यहाँ पे कंसिस्टेंट रहना है। आपको यहाँ पे ऐड your photo, तो जो भी आपकी अच्छी वाली जो भी फ़ोटो है वो आप यहाँ पे अपलोड कीजिए। अगर आप यहाँ पे स्माइलिंग वाली फ़ोटो ऐड करते हो तो सामने वाली कंपनी भी आपके यहाँ पे जो है वो पॉजिटिवली अप्रोच करेगी। तो एक स्माइलिंग वाली फ़ोटो अच्छे से डाल देना। यहाँ पे आप आपकी डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए, जो कंट्री है वो डाल दीजिए, आप आपका एड्रेस प्रॉपरली यहाँ पे मेंशन कीजिए। तो आपको ये मेक श्योर करना है कि आपको यहाँ पे जो एड्रेस डालना है जो आपके आधार कार्ड पे है वही एड्रेस आपको पुट करना है। सो अभी आपको क्लिक करना है रिव्यू your profile. तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि आपकी जो प्रोफाइल है वो अभी कैसे दिख रही है। तो जहाँ यहाँ पे आपने डाला था कंटेंट राइटर ब्लॉगर, आपने यहाँ पे आउटलाइंस भी बनाई थी, आपने आपका आवरली जो रेट है वो भी बताया है। तो सारी चीज़ें जो भी आपने ऐड की थी वो ऐड हो चुकी है। तो यहाँ पे आपको बस क्लिक करना है सबमिट प्रोफाइल। जैसे ही हम लोग सबमिट प्रोफाइल पे क्लिक कर रहे हैं, आप देख पा रहे हो कि ये विंडो ओपन हो गई है। यहाँ पे हमें दिख रहा है कि हमारा जो प्रोफाइल है वो बस 70% कंप्लीट हुआ है। तो यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि हमें हमारा जो प्रोफाइल है वो 100% कैसे कंप्लीट करना है। कंप्लीट your profile पे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि आपको ये सारी डिटेल्स आपकी ऐड करनी है, तब जाके आपकी जो प्रोफाइल है वो 100% आपकी कंप्लीट हो पाएगी। तो यहाँ पे आपको सिंपली आपकी एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री डालनी है, आपका पोर्टफोलियो जो भी आपने इसके पहले जो प्रोजेक्ट्स किए हुए हैं वो डालना है। आपको वो जो सारे जो प्रोजेक्ट है वो आपको सिंपली ChatGPT के हेल्प से बनाने हैं। एक 4 से 5 प्रोजेक्ट आप बना देना। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे आपको जाना है ChatGPT में, यहाँ पे आपको ChatGPT को कमांड देनी है create blog about fat loss, blog length 1500 words and create proper outline। यहाँ पे and weight loss, बस यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। जैसे ही ये पूरा कंटेंट आपके लिए बन रहा है, आपको बस थोड़ा रिलैक्स हो जाना है। यहाँ पे आपको करना है ये कंटेंट पूरा कॉपी, तो इसके लिए आपको जाना है Introduction, बस कॉपी, वर्ड पे जाइए, यहाँ पे आपको करना है पेस्ट। जैसे ही करते हो कंट्रोल S, यहाँ पे आपको नाम देना है फैट लॉस ब्लॉग और ये आपको सेव कर देना है आपके डेस्कटॉप के ऊपर, सेव। और यही जो ब्लॉग है ये आपको यहाँ पे अपलोड करना है। आपको जाना है Upwork में, यहाँ पे आपको पोर्टफोलियो में जाना है, यहाँ पे आपको डालना है fat loss project title, completion जो डेट है आप पिछले साल का डाल दीजिए यहाँ पे, जैसे कि suppose 1 December, go to sample, यहाँ पे केस स्टडी पे क्लिक करना, add details, goes, I was working as a content creator for fitness company, और यहाँ पे आपको डिस्क्राइब करना है I write daily blogs for my fitness company। जो पहला लिंक आ जाएगा वो आप सर्च कर लेना। सिलेक्ट वर्ड फाइल, हमने डेस्कटॉप पे सेव की थी fat loss, convert PDF, download कीजिए, डाउनलोड में सेव हो चुका है। फिर से आपको जाना है Upwork पे, यहाँ पे ब्राउज फाइल, डाउनलोड्स में फैट लॉस ब्लॉग ओपन। जैसे आप देख पा रहे हो कि आपका जो ब्लॉग था वो यहाँ पे अभी अपलोड हो चुका है। आपको नीचे जाना है प्रोजेक्ट सोल्यूशन, यहाँ पे आपको आपने क्या सोल्यूशन दिया, I have created a blog which helps people to lose their Wait, simple. जैसे आप देख पा रहे हो कि आपको और एक फाइल सेव करनी है, यहाँ पे अटैच करनी है, तो सिंपली मैं और एक यहाँ पे ब्लॉग बनाऊंगा। हमने एक प्रोजेक्ट सबमिट किया था फैट लॉस के बारे में, सेकंड आपने किया है फैट गेन के बारे में, और अभी आपको गो टू प्रीव्यू। तो देखिए जैसे आप देख पा रहे हो कि आपका जो भी प्रोजेक्ट है वो सेव हो चुका है। यहाँ पे आपको करना है पब्लिश। जैसे आप आपकी प्रोफाइल में अभी देख पा रहे हो कि हमने कैटेगरी सिलेक्ट की थी कंटेंट राइटर की और ब्लॉगर की। हमने यहाँ पे सेट किया था कि $8 आप एक घंटे का चार्ज लोगे, ये भी यहाँ पे आ गया है। आपने यहाँ पे जो भी डिटेल्स यहाँ पे डाली थी, आपकी जो बायो में डिटेल्स थी वो सारी यहाँ पे दिख रही है। अभी आप ऊपर देख पा रहे हो कि एक एरर आ चुका है। यहाँ पे अभी हमें बताया जा रहा है कि आपको यहाँ पे पैन डिटेल्स ऐड करने हैं। तो यहाँ पे हम लोग जल्दी से पैन डिटेल्स ऐड करते हैं, because अगर हम लोग पैन डिटेल्स प्रॉपरली ऐड नहीं करेंगे तो हमें पैसा नहीं आएगा। यहाँ पे जो हमारा अकाउंट है यहाँ पे एक्स्ट्रा लेयर्स के साथ में हमें सिक्योर करने बोल रहा है, तो यहाँ पे अभी हम लोग हमारा पासवर्ड जो है वो चेंज कर देंगे। अभी आपको यहाँ पे कुछ टैक्स की डिटेल्स डालनी है। आपकी जो कंट्री है, हमारी जो कंट्री है वो है इंडिया। इंडिया सेलेक्ट कीजिए। एड्रेस लाइन जो एग्जैक्टली आपके पैन कार्ड या फिर आधार कार्ड से जो भी मैच होती है वही डिटेल्स आपको यहाँ पे डालनी है। मेरी डिटेल्स ऑलरेडी सेव है मेरे कंप्यूटर पे, तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा। यहाँ पे बस आपको करना है सेव। यहाँ पे और एक चीज़ आपको पूछी जाएगी कि I am a non US person, definitely no. यहाँ पे legal name of the tax payer, मेरा जो लीगल नेम है जो मेरा पैन कार्ड पे है वो है Vaibhav Ramesh. I am an individual, my date of birth. अभी आपको यहाँ पे आपका जो पैन कार्ड नंबर है वो प्रॉपरली एंटर करना है। सिग्नेचर, आपको आपका जो फुल नेम है वो एज अ सिग्नेचर यहाँ पे पुट करना है। राइट क्लिक, ऑटोमेटिकली यहाँ पे आज की डेट आ गई है। फिर से आप आपका नाम डाल दीजिए, सेव। सॉरी क्यों। अभी हमें हमारे सेटिंग में जाना है, क्लिक ऑन सेटिंग्स। जैसे ही सेटिंग्स पे क्लिक करते हैं तो ये सारे ऑप्शंस दिखते हैं। तो एक एक करके देख लेते हैं कि ये एग्जैक्टली ऑप्शंस क्या है, because इसमें से एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन है जो कि है गेट पेड्स का। उसमें आपको आपकी बैंक डिटेल्स ऐड करनी है। उसके पहले जान लेते हैं कि अभी जो हमारा जो प्लान है, करंट प्लान है, वो उस प्लान में एग्जैक्टली हमें क्या मिल रहा है। जो करंट प्लान है वो बेसिक प्लान है। तो अभी अगर हम लोग बेसिक प्लान की डिटेल्स जानना चाहेंगे तो ये बेसिक प्लान में जैसे आप देख पा रहे हो कि 10 connects total per month. So basically हमें कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, तो हम लोग 10 लोगों को प्रपोजल भेज सकते हैं। तो अभी इसके बारे में भी आगे देख लेंगे कि ये एग्जैक्टली कैसे वर्क करता है। अगर आपको अपग्रेड करना है प्लान तो 14.99 यानी $15 यानी आज के टाइम पे अगर इंडियन रुपीस में अगर मैं बात करूँ तो 15 इंटू 80। इसका प्राइस होता है 1200। तो 1200 रुपया आप हर महीना यहाँ पे आप पे कर सकते हो। एक्चुअली ये अमाउंट कुछ भी नहीं है, बट स्टिल अभी हमें फ्री में मिल रहा है तो क्यों अभी हम लोग ये अमाउंट पे करें। तो हम we will stick with the basic plan. यहाँ पे आप आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी चेक कर लीजिए। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो ऑप्शन है वो है गेट पेड्स। तो यहाँ पे गेट पेड्स में आपको आपकी बैंक डिटेल्स करेक्टली डालनी है। तो बेसिकली आपको जो पैसा आएगा वो आएगा डॉलर्स में, आपको आपके इंडियन बैंक अकाउंट यहाँ पे डालनी है। तो जैसे कि अगर कोई भी सामने वाला अगर डॉलर्स में पे करता है तो ऑटोमेटिकली वो पैसा आपको इंडियन रुपीस में आ जाएगा। आपको बस ये मेक श्योर करना है कि जो भी पैन कार्ड डिटेल्स आपने दी है वो करेक्ट हो। तो जैसे कि आपको यहाँ पे ऐड मेथड करना है। ऐड मेथड पे क्लिक करके आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेंगे। आपको ये तीन में से आपको एक ऑप्शन चूज करना है। तो अभी आपकी जो भी बैंक अकाउंट डिटेल्स है आप यहाँ पे बेसिक डाल देना। अभी के लिए तो मैं यहाँ पार्ट स्किप करना चाहूंगा। बस मुझे आपको ये बताना था कि आपको बैंक डिटेल्स डालनी इंपॉर्टेंट है, because अगर कोई भी क्लाइंट आपको पेमेंट करता है तो वो पेमेंट आपको आना इंपॉर्टेंट है। तो मैं यहाँ पे बैक ले लेता हूँ। अभी हम लोग हमारा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो शुरू करते हैं। अभी हम लोग देखेंगे कि आपको एग्जैक्टली क्लाइंट कैसे फाइंड आउट करना है। यहाँ पे कुछ जो क्लाइंट है वो स्कैमर्स भी होते हैं। सो बेसिकली ऐसे लोग भी आपको यहाँ पे मिलेंगे जो आपको बोलेंगे कि आप उनके टेलीग्राम अकाउंट को ज्वाइन कीजिए, फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, and they will ask you for the 200 rupees या फिर 300 रुपीज डॉलर। तो इन जैसे लोगों से आपको यहाँ पे दूर भी रहना है। तो उसके लिए एक ट्रिक मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इन स्कैमर से दूर रह सकते हो और आप कैसे जेन्युइन क्लाइंट यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले आपको आपकी प्रोफाइल पे जाना है। जैसे ही आप प्रोफाइल पे जाते हो आपको क्लिक करना है फाइंड वर्क। जैसे ही फाइंड वर्क आप करते हो क्लिक, आपको कंटेंट राइटिंग के रिलेटेड जो भी जॉब पोस्ट हुआ है वो आपको सर्च करनी है। तो यहाँ पे आप टाइप कीजिए कंटेंट राइटिंग। तो जैसे ही आप देख पा रहे हो कि कंटेंट राइटिंग के लिए हमने सर्च किया है। अभी आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो भी जॉब्स ओपन है, हमें यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में कुछ फिल्टर्स अप्लाई करने जो कि इंपॉर्टेंट है। एक्सपीरियंस लेवल पे आप इंटरमीडिएट क्लिक कीजिए। आपको आवरली बेसिस के ऊपर भी आप काम कर सकते हो और आप फिक्स प्राइस के ऊपर भी काम कर सकते हो। तो यहाँ पे आवरली पे क्लिक कीजिए। फिक्स प्राइस के लिए मैं आपको एडवाइस करूंगा आपको $100 से लेके $500 तक क्लिक करना है। $500 को अगर आप इंडियन रुपीज़ में अगर कन्वर्ट करते हो तो अराउंड 40,000 रुपीज़ होता है, which is a good amount. Start में ये तो डेफिनेटली अच्छी अमाउंट है। जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे कुछ स्कैमर्स भी होते हैं, तो स्कैमर्स से बचने के लिए आपको क्लाइंट इन्फो में चेकलिस्ट क्लिक करनी है जो कि है पेमेंट वेरीफाइड। तो just click on payment verified. इससे ये होगा कि जो भी क्लाइंट ने उनका पेमेंट वेरिफिकेशन किया है वही लोग यहाँ आपको अभी यहाँ पे जॉब पोस्टिंग के लिए दिखेंगे। अभी एग्जाम्पल के तौर पे देख लेते हैं कि यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपको एक ऐसा ब्लॉग बनाना है या फिर आपको एक ऐसा कंटेंट लिखना है जो कि होगी क्रिप्टो करेंसी के ऊपर। तो सिंपली आपको जाना है ChatGPT के पास। ChatGPT को जाके आपको बोलना है I have a job on Upwork, I want to write a content slash blog about cryptocurrency. Please help me to write SEO friendly blog for the same. Please make sure the length of the blog should be 1500 words. तो अभी आपने ChatGPT को यहाँ पे एक कमांड दी है जहाँ पे आपने बोला है कि आपको क्रिप्टो करेंसी के ऊपर SEO friendly blog लिखना है और जिसका लेंथ होगा 1500 वर्ड्स। तो आप देख पा रहे हो एक मैजिक होगा कि ChatGPT आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक ब्लॉग बना के दे रहा है। अभी समझ लेते हैं कि आपका जो क्लाइंट है वो बोल रहा है उसके पास में एक टूल है जैसे वो डिटेक्ट करेगा कि ये जो कंटेंट है आपने AI से बनाया है, तो बेसिकली ChatGPT से बनाया है। तो अभी इसके लिए एक दूसरा सोल्यूशन मैं आपको दे देता हूँ कि आपको क्या करना है। सबसे पहले तो ये जो ब्लॉग है इसको करना है कॉपी और इसको आपको करना है वर्ड में पेस्ट। आपको जाना है फाइल में न्यू डॉक्यूमेंट्स, आपको यहाँ पे करना है पेस्ट। जैसे आप पेस्ट करते हो आपको एक नया टैब ओपन करना है जिसका नाम है क्विलबोट। इसकी जो लिंक है वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे एक एक पैराग्राफ यहाँ पे कॉपी करना है और यहाँ पे आपको करना है पेस्ट।
परत फोन करा, त्याच्यात रेकॉर्ड झाले.
तो जैसे अभी आप देख पा रहे हो कि जो ChatGPT ने आपको कंटेंट बना के दिया था यहाँ पे ऑटोमेटिकली ह्यूमन रिटर्न लैंग्वेज में ये कन्वर्ट हो चुका है। तो इसको आप क्या करोगे, यहाँ पे आप कॉपी करोगे और एक नई वर्ड फाइल में आप इसको पेस्ट करोगे, सिंपल पेस्ट। उसी तरीके से आप जो दूसरी पैराग्राफ है उसको कॉपी करोगे, यहाँ पे जाओगे, यहाँ पे आप पेस्ट करोगे। हम लोग पूरा ब्लॉग यहाँ पे साइमल्टेनियसली कॉपी नहीं कर सकते because इसका जो लिमिट है वो है 150 वर्ड्स। एक साथ में हम लोग सिर्फ 150 वर्ड्स ही कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पे 57 वर्ड्स हैं, यहाँ पे और एक पैरा मैं इनफैक्ट ऐड कर सकता हूँ, कॉपी एंटर पेस्ट 115 वर्ड्स। अभी इसको हम लोग रिफ्रेश कर देंगे, देखिए ये ऑटोमेटिकली रिफ्रेश हो रहा है। तो इसी तरीके से ये जो अभी कंटेंट हमें क्विलबोट ने दिया है इसको बस हम लोग कॉपी करेंगे, इसको हमारा जो वर्ड फाइल है उसके ऊपर हम लोग पेस्ट करेंगे। इसी तरीके से आप आपका कंप्लीट ब्लॉग यहाँ पे बना सकते हो। अभी ये जो ब्लॉग है ये हमें सबमिट करना है हमारे क्लाइंट को। अभी ये इंपॉर्टेंट टास्क है, इसको कैसे सबमिट करते हैं अभी समझ लेते हैं कि हमने हमारा ब्लॉग बना दिया, हमने हमारा कंटेंट बना दिया। अभी जिस क्लाइंट ने ये प्रोजेक्ट आपको दिया था उसको अभी ये सबमिट करना है, उससे आपको पैसे लेना है। इसके लिए आपको फिर से जाना है Upwork पे।
Upwork पे जाओगे, यहाँ पे माई जॉब्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप माई जॉब पे जाते हो तो जिस भी क्लाइंट ने के साथ में आपका कम्युनिकेशन हुआ है उसका चैट बॉक्स यहाँ पे आपको दिखेगा। चैट बॉक्स में जाके आपको एक ऑप्शन यहाँ पे दिखेगा जो कि होगा मैसेजेस का। मैसेजेस में जाके आपको ये जो वर्ड फाइल है ये अटैच करनी है और सेंड करनी है और साइमल्टेनियसली आपको रिक्वेस्ट करनी है पेमेंट की। अगर आपका क्लाइंट आपके जो काम है उससे अगर सेटिस्फाइड होता है तो क्विकली आपको पेमेंट यहाँ पे रिलीज कर देगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जल्दी से मिलते हैं अगले वीडियो पे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए। अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे ही स्मार्ट कंटेंट आपके लिए बनाऊं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्दी से मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो पे। जय हिंद दोस्तों।